हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे तड़के वाली मूंग दाल। इसके लिए एक कटोरी मूंग दाल ले लें। इसे धो लेंगे। अब अब इसे हम कुकर में डाल देंगे और दो सीटी आने तक बॉईल करेंगे। और जब तक हम ये सब काट कर रखेंगे, प्याज, हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट और पीसे हुए टमाटर। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे और इसमें डालेंगे तेल। अब प्याज डालेंगे। अब इसे हल्का भून लेंगे। अब कटी हुई हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। सौंफ एक चम्मच, आधा चम्मच राई डालेंगे। अब हम इसमें एक शिमला मिर्च कटी हुई डाल देंगे। अब टमाटर का पेस्ट डालेंगे। और इसे तीन मिनट के लिए पकने देंगे। अब जो हमने दाल उबाल कर रखी है उसमें दो ग्लास गर्म पानी डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च और अब इसे मिक्स करें। अब हम बॉईल की हुई दाल कढ़ाई में डालेंगे। और थोड़ा पानी डालेंगे। और अब इसमें हम नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब लास्ट में हम इसमें गरम मसाला, पाव भाजी मसाला डालकर दो मिनट पकने देंगे। और अब दो मिनट बाद गैस बंद कर देंगे।
और ये हमारी दाल बन चुकी है। अब हम इस मूंग दाल में तड़का लगाएंगे। अब तड़का लगाने के लिए हम तड़का पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे, राई, कड़ी पत्ता और देगी मिर्च डाल देंगे। अब इस तड़के को हम दाल में डाल देंगे। और ये हमारी स्वादिष्ट दाल तैयार है। इसे हम पराठे, रोटी और चावल के साथ खा सकते हैं। इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए and like and subscribe the channel.